कि यह कि बारे में जो गौवर्मन्ट का यह वर्जन है कि यह किसी को स्रिजनशिप देने के लिए है यह रिफ्यूजीज के ग्रूप को किसी की शहरियत नागरिकता लेने के लिए नहीं है देश से आदमी को निकालने के लिए तो यह तुरा दूसरी बात होता है और यह बात है कि आगार ओ नहीं लेंगे किसी का चिन नहीं ले रहा है बोल रहा है लेकिन आप कानुन देखिए इसमें क्या बोला जो आई हुए है ओ तो ऐसे नगरिक है बहुत दिन पहले से है अभी जो नहीं बहले गषीनकंट का अब पहले जो नहीं क्योंदमा पहले इसको फक्रेश करने प्रेंपार को पहले ऊपर है तो आप पहले जो जो नहीं ता कि लिए कस ब hack से इस वश folds पैसे जादी होगारीब लोगों का सबसे हैं एक शोटाप़ से implans है छुता से मकंधection में उनकोढ़ी चुता से उनकी करता है ऊओ कहा जाएगा पहले पात साल के लिए पाज़ाइनर हो जाएगा तो उसको तो कोई चीजे इसका हॉख नहीं रहेगा जिस बेरि सेंसटिशिघ grandpa कि लिए जो आया था जो सामें इन्होंने किया और जिसके बाद अपोजीशन ने जो है और आपने खात्तोर से यह कहा कि हम नहीं होने देंगे इसको क्या लगता है इसका पॉलिटिकल मोटिफ है इसका मोटिफ है यह तो मैं बुलरा देखिए एंडिया का ब्यूटी है हम सेकुलर कंट्री है हमारे हर स साथ इंडिया का अलाग है बंगल का अलाग है लेकिन अट दे एंड अप दे अप दे वी आद शिटीजन अप दिस कांट्री एक साथ में हम लोग रहता है वी बिलॉंग स्टु इंडिया डेस को डिवाइड रूल करने का पॉलिसी जो बताया यह ओ होने से ओ देगा ओ नही होनी 10,000 साल हो गया है यह बातर कभी आया नहीं क्यूं होगा है आज यह देखना है कि हम यह देखना है कि हम लोगों को रोटी का二 माकान देंगे न लोगों कोली निकाल देंगे करें बन और S इसमें जो हुआ है जो खत्रा हुआ है आसाम में चलिसलाग लोगों को नाम निकाल दिया था अभी कोई देसका पॉलेसी नहीं होता है कि हमारा बीजेपी होगा खाली ओर आएगा सबको निकाल दो एक अभी हो सेकता है कोई प्रवार में आएगा कोई पार्टी जाएगा लेकिन हर इंसान का होग है देश में रहने के लिए आम देशन आप इस कंट्री हमारा सिटिजेंशिप हमारा बोटलिस्ट में नाम है हम बोट देके लिडर लोग चुंता है हम इतना सरकार बनाया राज आपको क्यार्न करने पड़ा कि आपका जनम संखा है आपका पिता जी का जनम संखा है हम को को पूछे आपका माता जी का जनम संखा हम कैसे बताएंगे इन पता ही नहीं है, हम भी गाउ में जनम लिया तो आप हमको बता हो, तो उसमें उसका date of birth certificate, हमारा school का certificate is my date of birth certificate, तो आप कहता है PAND नहीं चलेगा, अधार नहीं चलेगा, रिशन काड नहीं चलेगा, वो नहीं चलेगा तो क्या चलेगा खाली बीजेपी का गुंडाइसम चलेगा तो टार्गेट कौन लोग है अगर टार्गेट बीजेपी का पॉलिटिकली जो मर्जी है उसको पॉलिटिकल कोई हिट्टेट टार्गेट है जिसको हिट करते है उसको खिलाब में एही कानून ला यहां पर उनका इल्दाम है। अब बताओ, यह हमारा साथ बॉडर नहीं है, इसा कांटी भी बहुदा इसको लेके आया, लेकिन स्रिलंका तो हमारा तमिल नरु का बॉडर है, तो उसको रिफ्यूजिक के क्यों छोड़ा, पहले इसको रिप्लाई देने बोले। खाली बिंगॉल में उनको पॉलिटिकल फाइदावाजी के लिए गुछूटा कह रहा है, जो हम इसका सथ सहमत नहीं हूए। बढ़ी पाटी जो होती हो चाहती है कि पूरे हर जगह पर उन्हें पावर में आने का कोशिच करती है, लेकिन बीजेपी का बंगाल पर फोकस बहुत जादा है और एक पोलिटिकल राइवल के तौर पर कितना बड़ा चैनल है आपका? बीजेपी के जाधा पोकस अप लोगे को मेडिया का माध्धम से होता है रही है।- अईखर जन्त पर अगिंगे को ऊगलते हैं। यह हम कभी नहीं सह सकता है because I am from the movement and it is my character, my character is that I have to fight for the people, I am for the people, I am of the people, I am by the people, I am for the people, I am here because it is not my permanent chair but this permanent chair is for the people, to the people and that's why I have to remember the people. मताजी यह बताये कि यह जो NRC हो या CA है यह आपको क्या लगता है कि BJP के लार्जर हिंदुतु का एजंड़ा है हिंदु यह तो उसका खिलाब में movement ज्यादा कर रहे है आप देखाने बीजेपी चाहा था बीजेपी चाहते थे हिंदु मुशलमान का movement हो जाए लेकिन देश का एक बड़ा गोरब है हिंदिया का कैरेक्टर है सेकुलरिज्म का कि हर हौर इनसान आज इसका खिलाब है अच हिंदु ज्यादा खिलाब है मुस्लिम तो है उसको जिन्देगी बरबात करने के लिए जो भी मर्जिय करते हैं लेकिन यह भी है कि हमारा हिंदू मुस्लिम सी की साई सब इसका खिलाब है यह बताए कि CA तो अब तो कानून बन चुका है सेंटरल गौइं का पार्लमेंटसे पास किया हुँ प्रेंज बहुत सारी स्टेट जो खाते हों संत्रक में elected government है ऐसा state भी elected है तो state में कुछ करना है तो central law होने से भी हमको दिखना है कि यह law हमारा क्या जर्णता का उपर कोई anti people वाक्तों नहीं करेंगे anti people आगर वाक्त करेंगे तो कौन समालेगा स्टेट को हमको दिखना है सांती से स्टेट चलिए आपको लग रहा है कि जिस तरह थे प्रोटेस्ट और डिमोंस्टेशन्स हो रहे हैं पूरे कंट्री में क्या गवर्मेंट हुकूमत दबाव में आई है सेंट्रल गवर्मेंट कुछ तो आया है लगता है लेकिन जब तक गवर्मेंट का देश है जो देश अजादी का लड़ाई में एतना लड़ा हमारा देश में हार हिंदूस स्टान चाहिए हिंदूस मुस्लिम सीख किसा आई आपोस में रहना भाई-भाई यह हमारा सबसे बड़ा स्लोगन है हौन इंशन का नाम है हिंदुस्तान इसको हम रो पासब्द हों एक यह हम यह बताइए किस तरह का फूशर देख रही है यह ख हैर जनता का है किसी का नहीं है, ultimately at the end of the day peoples are the winner.